Hello dear students, welcome back to the class. This is Ambika Singh, your accounts educator. स्वागत करती हूँ आप सभी का Magnet Brains पर, जहां आपको मिलता है फ्री एंड 100% क्वालिटी एजुकेशन। यदि आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स हैं तो आपको कोर्सेज मिल जाएंगे केजी से लेके क्लास ट्वेल्थ तक के, और यदि हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स हो तो भी टेंशन मत लो भाई, हिंदी मीडियम चैनल भी है जहां आपको हिंदी मीडियम कोर्सेज भी प्रोवाइड कराते हैं सिक्स्थ से लेके क्लास ट्वेल्थ तक के लिए। फुल ऑर्गेनाइज कोर्स भाई, कंप्लीट चीजें आपको प्रोवाइड की जाती है, practice question, NCERT solution, everything we are providing you, वो भी एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट में, कोई चार्ज वार्ज हम आपसे नहीं लेते हैं। ई बुक्स या E-Notes का बेनिफिट लेना है तो भाई लिंक कहाँ मिलती है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां जाके आराम से देख लेना और उसका बेनिफिट भी ले लेना। ओके, तो बस Magnet Brains से जुड़े रहो, चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक शेयर कर दो, क्योंकि dear students yes finally we are on the chapter जहां से अब हम क्या स्टार्ट करने वाले हैं, हमारे प्रैक्टिकल क्वेश्चन। भाई मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ, अभी तक थ्योरी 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 पढ़ा पढ़ा के ना थोड़ी बोर हो गई थी, अब फाइनली क्या आ गए भाई प्रैक्टिकल क्वेश्चन, जिसका आपको इंतजार था। अकाउंट्स में प्रैक्टिकल क्वेश्चन नहीं किया तो फिर क्या किया। ओके, तो फाइनली जो आज हमारा है चैप्टर नंबर फाइव जो मैं स्टार्ट करने जा रही हूँ, ग्रैंड ओपनिंग आपकी होने वाली है किस चीज की, प्रैक्टिकल क्वेश्चन की। क्या नाम है भाई चैप्टर का, accounting equation. ये चैप्टर आज मैं आपको स्टार्ट करवा दूंगी, कुछ कॉन्सेप्ट हम उसके आज स्टार्ट कर देंगे एंड then धीरे धीरे हम लोग सारे कॉन्सेप्ट कवर करेंगे और फिर क्या करेंगे, प्रैक्टिकल क्वेश्चन करेंगे। ओके, तो जल्दी से वीडियो को लाइक शेयर कर दो, फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर दो यदि अभी तक नहीं किया है, क्योंकि क्लास इंपॉर्टेंट होने वाली है भाई, प्रैक्टिकल क्वेश्चन की शुरुआत होने वाली है। बैलेंस शीट बनाएंगे, accounting equation कैसे बनती है, कैसे बैलेंस की जाती है, एवरीथिंग हम इस चैप्टर में देखने वाले हैं। तो क्या आप रेडी हैं भाई? मैं तो बिल्कुल रेडी हूँ और सुपर एक्साइटेड भी हूँ, राइट, इस चैप्टर को लेके। तो आज क्या देखने वाले हैं, चैप्टर का ओवरव्यू देखेंगे भाई, इस चैप्टर में क्या क्या है, क्या क्या पढ़ना है, कौन कौन से टॉपिक है, वो सारा कुछ आज हम एक एक दृष्टि डालेंगे, ठीक है, एक ओवरव्यू लेंगे। और इसके साथ साथ इस चैप्टर का भाई थोड़ा बहुत introduction भी ले लेंगे, हाय हेलो भी कर लेंगे कि भाई accounting equation क्या है क्या नहीं है, वो सारी चीजें थोड़ा बहुत आज introduction भी देख लेंगे, ठीक है। तो फाइनली आज आपका वो दिन आ ही गया है जिससे हम क्या स्टार्ट कर रहे हैं, प्रैक्टिकल क्वेश्चन वाले चैप्टर्स, राइट। तो बस जल्दी से क्या कर दो, लाइक शेयर कर दो, फटाफट लाइक शेयर कर दो भाई, जल्दी जल्दी फटाफट, दो तीन मिनट में जल्दी जल्दी हो जाना चाहिए, ठीक है, कर दिया। चलो तो फाइनली स्टार्ट कर लेते हैं चैप्टर, देख लेते हैं भाई क्या क्या लेकर आई हूँ आज आपके लिए। Chapter Overview में पहले टॉपिक्स देख लो, है ना, क्या क्या कवर करना है, कौन कौन से टॉपिक्स है जहां जहां से आपको चीजें पढ़नी है। तो चलो देख लेते हैं वन बाय वन। भाई सबसे पहले तो introduction देने वाली हूँ मैं, है ना, कुछ आपको introduction बेसिक बातें बताऊंगी, क्योंकि अभी तक तो थ्योरी बताई मैंने, है ना, पूरी अकाउंट्स की थ्योरी सिखा दी, सारी बातें जो स्टार्टिंग के चार चैप्टर्स है ना, पूरी थ्योरी बता दी कि अकाउंट्स क्या है। एक तरीके से देखा जाए तो मतलब अपनी जो नींव है ना, नींव वो तैयार हो गई, बेसिक तैयार हो गए। अब अपने को क्या करना है, बिल्डिंग बनानी है, है ना, नींव के ऊपर अब क्या बनानी है, बिल्डिंग बनानी है, एक एक करके फ्लोर बनाना है, है ना। तो नींव तैयार हो गई, बेसिक चारों चैप्टर में बेसिक समझ लिए। अब क्या करना है, क्वेश्चन स्टार्ट करने हैं, क्वेश्चन सॉल्व करना है। अब हमें बिल्डिंग बनानी है, नींव तैयार है, अब काम चालू करना है, ठीक है। तो चलो <clears throat> सबसे पहले accounting equation में introduction बताऊंगी, है ना। introduction में क्या क्या देखो मीनिंग देख लेंगे, है ना, क्या मीनिंग होता है accounting equation का। फिर effect of transaction on accounting equation, भाई accounting equation में करते क्या है, ट्रांजैक्शंस को ही तो रिकॉर्ड करते हैं, है ना। इक्वेशन बनाते हैं, किस चीज से बनाते हैं इक्वेशन, ट्रांजैक्शन से इक्वेशन बनाते हैं, तो किसका क्या इफेक्ट पड़ता है वो सारी चीजें हम यहाँ पे देख लेंगे। फिर हम क्या देखेंगे, process of preparing accounting equation, भाई ये बहुत इंपॉर्टेंट है ना, accounting equation बनानी कैसे है, प्रोसेस क्या है, तरीका क्या है, वो पूरा मैं आपको बताऊंगी। उसके बाद क्या बताऊंगी मैं आपको, effect of adjustment transaction on accounting entry. भाई देखो अकाउंट्स में ना दो तरीके के क्वेश्चन होते हैं, मैं आपको बता दूं, क्योंकि अब आप क्वेश्चन स्टार्ट करने जा रहे हो, हम लोग अब स्टार्ट करेंगे, तो मैं आपको बता दूं कि हमेशा जब भी अकाउंट्स में आप क्वेश्चंस करते हो, प्रैक्टिकल क्वेश्चन सॉल्व करते हो, तो दो तरीके के क्वेश्चन होते हैं। एक होते हैं नॉर्मल वाले, सिंपल वाले, जो आप आराम से कर लोगे, एक दो बार बताऊंगी उसके बाद आपको समझ में आ जाएगा। लेकिन जो अगले तरीके के होते हैं वो होते हैं एडजस्टमेंट वाले क्वेश्चन। कहाँ गए भाई, ये रहे एडजस्टमेंट वाले क्वेश्चन। उसमें ना कुछ हमें तिकड़म लगानी पड़ती है। तिकड़म मतलब कुछ उसमें कॉन्सेप्ट होते हैं जो हमें ध्यान में रखने पड़ते हैं कि मान लो अगर आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस हैं, है ना, तो आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस को कैसे ट्रीट करेंगे, क्या सारी चीजें करेंगे, तो उसमें कुछ चीजें होती है, कुछ कॉन्सेप्ट होते हैं, वो मैं आपको बताऊंगी। एक दो बार जब आप क्वेश्चन करोगे, अप्लाई करोगे, तो वो कॉन्सेप्ट आप खुद ब खुद सीख जाओगे, है ना। तो सिंपल वाले क्वेश्चन तो आप आराम से ही सीख जाओगे, एडजस्टमेंट वाले में थोड़ी सी मेहनत लगेगी, तो वो भी आप लेकिन सीख जाओगे। हम यहाँ प्रैक्टिस ही तो करेंगे ना, प्रैक्टिस करेंगे तो आराम से सीख जाओगे, ठीक है। तो दो तरीके के क्वेश्चन है, एक तो नॉर्मल वाले रहेंगे जो तो हम पहले करेंगे स्टार्टिंग नॉर्मल वाले क्वेश्चन से, फिर एडजस्टमेंट, है ना। अब भाई एडजस्टमेंट वाले ट्रांजैक्शन को भी कैसे accounting equation में ट्रीट करना है वो भी पूरा मैं आपको बताऊंगी, वो सारी चीजें भी देखेंगे, है ना। तो ये कुछ चीजें हैं जो हमें देखनी है। अब इसके आगे और क्या देखनी है वो भी देख लो भाई, और क्या देखना है, चलो इतनी ही देखना है। देखो चैप्टर मोस्टली बस आपका इतना ही है, ज्यादा बड़ा चैप्टर नहीं है, इतने आपके टॉपिक्स रहने वाले हैं। और फिर क्वेश्चन भी करेंगे, don't worry, मैं आपको क्वेश्चंस भी सॉल्व कराऊंगी। कौन कौन से क्वेश्चन कराऊंगी मैम आप, तो डियर स्टूडेंट्स मैं आपको एक्सरसाइज के क्वेश्चंस कराऊंगी, accounting equation बनाना सिखाऊंगी, कैसे accounting equation बनती है, बैलेंस शीट, बैलेंस शीट, सारी चीजें एक्सरसाइज में मैं आपको सिखाऊंगी। देन मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, भाई ये तो मैं कभी छोड़ती नहीं हूँ, है ना। सारे टीचर्स हर सब्जेक्ट में आपको ये तो जरूर कराते हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे, है ना। उसके बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो भाई जरूरी है, ये तो करना ही है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये क्वेश्चन लेकर आऊंगी, वो आप जरूर प्रैक्टिस करना उसकी, ठीक है। देन कंप्लीट चैप्टर रिवीजन, भाई ये तो होता ही है, एग्जाम के एक दिन पहले तो इसी की याद आती है हमारे डियर स्टूडेंट्स को, राइट। तो कंप्लीट चैप्टर रिवीजन भी कराऊंगी, जिसमें पूरा इस एक चैप्टर को मैं आपको एक क्लास में एक्सप्लेन कर दूंगी, सारे कॉन्सेप्ट, वो भी एक भी मिस नहीं होगा, राइट। तो ये है हमारा क्या Chapter Overview, समझ आ गया। छोटा सा चैप्टर है, ज्यादा बड़ा नहीं है, इसमें ज्यादा कुछ थ्योरी भी नहीं है। अब बस डायरेक्टली क्वेश्चंस रहेंगे, छोटे मोटे से टॉपिक रहेंगे जो आपको देखने रहेंगे, और फिर डायरेक्टली accounting equation बनाना सीखना रहेगा। क्लियर, समझ आ गया? बस इसमें accounting equation ही है और ज्यादा कुछ भी नहीं है, और बैलेंस शीट रहेगी थोड़ी बहुत, ठीक है। क्लियर, समझ गए? इतना ही है हमारा Chapter Overview.
तो शुरू कर दें चैप्टर, introduction ले लें आज, हाय हेलो बोल दें, इससे introduction ले लेते हैं, क्या क्या है चैप्टर में, क्या सारी चीजें, एक जनरल सा introduction ले लेते हैं, ठीक है, स्टार्ट कर दें। चलो सबसे पहले है meaning of an accounting equation, कि भाई जो हमारी accounting equation होती है ये क्या है बेसिकली। आप पहली बार सुन रहे होगे, यार अभी तक अकाउंटिंग पढ़ा था, अकाउंटिंग सुना था, ये accounting equation क्या है, पहली बार सुन रहे हो तो देखो धीरे धीरे करके इसको समझते हैं accounting equation क्या है। तो accounting equation is a mathematical expression based on dual aspect concept of accounting. अब मुझे ये बताओ कि dual aspect concept of accounting तो पढ़ा है ना, कोई है ऐसा जिसने नहीं पढ़ा हो? कोई है क्या ऐसा अकाउंटिंग वाला जिसने डुअल एस्पेक्ट नहीं पढ़ा हो? सबने पढ़ा है। मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था, I think first या सेकंड चैप्टर में ये वाली चीज हमने देखी थी कि क्या होता है dual aspect concept of accounting. ये कहता है कि हर एक ट्रांजैक्शन के दो अफेक्ट होते हैं, है ना। क्या अफेक्ट होते हैं? दो अफेक्ट, एक क्रेडिट एक डेबिट, है ना। दो अफेक्ट हर जगह हमें हमको देखने को मिलते हैं। यही हमने देखा था, यही सारी चीजें होती हैं कि हर ट्रांजैक्शन के क्या होते हैं, दो अफेक्ट होते हैं। तो बेसिकली accounting equation आपको क्या बताती है, मैथमेटिकल एक तरीके से एक्सप्रेशन है ना। मतलब मैथमेटिकल एक्सप्रेशन क्या होती है भाई, जब is equals to plus minus ये सारी चीज लग के जब कोई चीज रेडी होती है तो वह इक्वेशन हम उसको बोलते हैं। तो वैसे ही आपकी accounting equation भी है, जहाँ एक, हम बेसिकली क्या देखते हैं, एक मैथमेटिकल तरीके से एक हम इक्वेशन देखते हैं, ये एक एक्सप्रेशन देखते हैं जो किस पर बेस्ड है, dual aspect concept of accounting पे बेस्ड है। मतलब एक चीज जाती है तो दूसरी चीज आती है, है ना। यही आपका क्या है accounting equation. अब इसको थोड़ा और अच्छे से समझ लो, ये तो बस छोटी सी लाइन थी। आगे क्या लिखा है, accounting equation is based on the dual aspect concept of accounting. ठीक है भाई, ये तो हमने समझ लिया कि ये किस पर बेस्ड है, डुअल एस्पेक्ट। मतलब एक चीज आएगी तो एक चीज जाएगी, ऐसा नहीं कि एक चीज आ रही है तो बस आ ही रही है, कुछ जा नहीं रहा। नहीं, यदि कोई चीज आ रही है तो वो तो उसके बदले कोई दूसरी चीज जाती भी है। अब वो क्या आता है क्या जाता है वो मैं बताऊंगी, है ना। बिजनेस में ट्रांजेक्शन की बेसिकली यहाँ पे बात हो रही है। फिर अगला पॉइंट है, it means every transaction has dual aspect और टू एस्पेक्ट, डेबिट एंड क्रेडिट। अभी वही बताया ना कि हर ट्रांजैक्शन के भाई दो एस्पेक्ट देखने को मिलेंगे, एक आप डेबिट साइड रिकॉर्ड करोगे, दूसरा आप क्रेडिट साइड पे रिकॉर्ड करोगे। इसको बिल्कुल यहाँ पे बैठा लो, भूलना नहीं है, है ना। मान लो मैंने सेल्स करी है, मैं पेन बनाती हूँ, मेरी कंपनी है पेन बनाने की, मान लो मैंने इसको सेल कर दिया तो ये मेरे पास से चला गया, मैं क्या बोलूंगी, भाई मैंने सेल कर दी, पेन बेच दिया। लेकिन क्या सिर्फ पेन बेच के कहानी खत्म हो गई? नहीं, एक चीज तो गई, वहां से घूम के मेरे पास क्या आ जाएगा, कैश आ जाएगा, मेरे पास पैसा भी आएगा। भाई जितने पैसों में, जितने प्राइस पे मैं इसको बेचूंगी उतना प्राइस मेरे पास वापस भी आ जाएगा। तो ये क्या हो गया भाई, डुअल एस्पेक्ट हो गया, सेल करी तो कैश हमारे पास आ गया। बस यही है accounting equation और कुछ नहीं है। हर ट्रांजेक्शन को करेंगे तो दो चीजें होंगी, एक जाएगा एक आएगा। उन सबको रिकॉर्ड हम कैसे करते हैं, एक चीज को डेबिट साइड रिकॉर्ड करते हैं और एक चीज को क्रेडिट साइड रिकॉर्ड करते हैं। बस इतना समझ लो, समझ गए है ना, ओके। अब क्या लिखा है, it hold that for every debit there is a credit of equal amount and vice versa. क्या बोल रहा है ये कि यदि आप कोई भी चीज को डेबिट साइड पे रिकॉर्ड करते हो ना, तो सेम अमाउंट पे अगली चीज कहाँ रिकॉर्ड हो जाएगी, क्रेडिट साइड पे रिकॉर्ड हो जाएगी। कहा गया, देखो ये लिखा है, सपोज अब एग्जांपल जो अभी मैंने जस्ट समझाया किसका, सेल करी तो कैश आया। मान लो मैंने ये पेन सौ रुपए में बेचा, मैंने क्या कर दी, सेल्स कर दी। कितने रुपए में बेचा, सौ रुपए में बेच दिया, ठीक है। अब अगली चीज क्या हुई, मेरे पास कैश आया, भाई जिसको बेचा सामने वाले ने मुझे क्या दे दिया, कैश दे दिया, तो मैंने क्या लिख दिया भाई, कैश। अब ये कैश कितने का आएगा भाई, जितने में बेचा उतने का ही आएगा, है ना। अगर पेन सौ रुपए का था तो सामने वाला मुझे सौ रुपए ही कैश देगा, तो मेरे पास क्या आ गया भाई, सौ रुपए आ गए, ठीक है। अब एंट्री कहाँ होगी भाई, इनमें से डेबिट साइड और क्रेडिट साइड पे चीजों की एंट्री होगी, मतलब सेल और कैश। एक चीज जाएगी डेबिट साइड, एक चीज जाएगी क्रेडिट, क्रेडिट साइड, ठीक है। ऐसा नहीं है दोनों डेबिट या दोनों क्रेडिट, एक डेबिट होगा और एक क्रेडिट होगा। अब वो कौन सी चीज डेबिट होगी, कौन सी चीज क्रेडिट होगी, ये बात हम अगले चैप्टर में करेंगे, क्योंकि अगला चैप्टर आपका क्या रहने वाला है, डेबिट और क्रेडिट के रूल्स, वो पूरा मैं सिखाऊंगी कि कौन सी चीज डेबिट होती है, कौन सी क्रेडिट होती है, वो सारे रूल्स मैं बताऊंगी। उसके रूल्स होते हैं, मन से ऐसे कुछ भी नहीं कर सकते कि मन से जो मन में आया वो क्रेडिट कर दिया, जो मन में आया वो डेबिट कर दिया, ऐसा नहीं करना होता है। हम कुछ रूल्स होते हैं जिसको फॉलो करते हैं, जो मैं नेक्स्ट चैप्टर में बताऊंगी, तो नेक्स्ट चैप्टर का वेट करना, वहां पे हम रूल्स को डिस्कस करेंगे, राइट। तो इनमें से एक चीज होगी डेबिट, एक चीज होगी क्रेडिट। तो ये बस चीज याद रखो कि जो चीज डेबिट हो रही है मान लो सौ रुपए में, तो अगली चीज भी क्रेडिट होगी तो सौ रुपए में ही होगी। ऐसा नहीं एक एक सौ रुपए में कर दिया दूसरे अस्सी रुपए में कर दिया, ऐसा नहीं करोगे, ठीक है। ये तो भाई सिंपल सी बात है, इसमें तो बस यही सिंपल सी कि भाई सेल सौ में हुई है तो कैश भी सौ रुपए ही आएगा। वही चीज यहाँ पे लिखिए कि यदि आप डेबिट कर रहे हो तो क्रेडिट भी सेम इक्वल अमाउंट में करोगे, राइट। समझ गए, डेबिट साइड और इक्वल डेबिट और क्रेडिट साइड पे इक्वल अमाउंट लिखे जाते हैं, क्लियर, समझ गए। चलो अगला पॉइंट क्या कह रहा है, it means total claim those of outside and of the proprietors will always be equal to the total asset of the firm. मतलब क्या कहना चाह रहा है ये कि हमारे बिजनेस में जितने भी टोटल असेट्स हैं वो किसके बराबर होते हैं, टोटल असेट किसके बराबर होते हैं, जो हमारे पास कैपिटल होती है ना, जो बिजनेस में जो ओनर कैपिटल लगाता है, मतलब जो ओनर बिजनेस में पैसा लगाता है वो वाला पैसा, उसको हम क्या बोलते हैं, कैपिटल बोलते हैं, है ना, कैपिटल बोलते हैं, यही बोलते हैं, राइट। कैपिटल का क्या मतलब है, वो ओनर है, उसने बिजनेस में पैसा लगाया है, जो पैसा उसने लगाया है उसको आप कैपिटल बोलते हो, राइट। और जो बिजनेस की लाइबिलिटीज है, क्या बिजनेस की लाइबिलिटीज, लाइबिलिटीज समझते हो क्या होती है लाइबिलिटीज भाई, बर्डन, कि मेरे पास ये लाइबिलिटी है, मुझे ये चीज करनी है फ्यूचर में। मान लो मैं इस बिल्डिंग में रहती हूँ, मान लो इस बिल्डिंग में मेरा, आप कह सकते हो मेरी कंपनी है, जो भी है, तो मुझे इस बिल्डिंग का रेंट देना होता है, तो ये क्या है मेरे लिए भाई, लाइबिलिटी है ना, मुझे ये देना है, ये बर्डन है कि भाई मुझे रेंट देना है, राइट, तो उसको बोलते हैं लाइबिलिटी। तो बिजनेस के जितने भी आपके टोटल एसेट होते हैं वो किसके बराबर होने चाहिए, आपकी कैपिटल और आपकी लाइबिलिटी के बराबर होने चाहिए। जितने भी एसेट है आपके बिजनेस में वो किसके बराबर होने चाहिए भाई, इन दोनों के बराबर होने चाहिए। क्लियर, यही बात यहाँ यहाँ पर आपको कही गई है, समझ गए।
कुछ आया समझ accounting equation के बारे में? बस यही है कि भाई debit credit side same amount की एंट्री होती है, एक चीज डेबिट होगी तो दूसरी चीज क्रेडिट होगी। और टोटल असेट जो बिजनेस के पास होता है, टोटल असेट तो पता है ना भाई, असेट तो पता है जो मैंने basic accounting equations, basic accounting terms पढ़ाई थी आपको एक चैप्टर में, वहां पे मैंने आपको बताया था, सब कुछ बताया था। I think third chapter था हमारा बेसिक अकाउंटिंग टर्म्स, वहां पे हमने टर्मिनोलॉजीज पढ़ी थी, तो वहां सब बताया था कैपिटल क्या होती है, लाइबिलिटी क्या होती है, असेट क्या होता है। यदि नहीं पढ़ा तो भाई पढ़ लो, है ना, बेसिक है, क्योंकि देखो बात वही आ गई ना कि बेसिक ही तो यहाँ पे आप हम अप्लाई करेंगे, जो अभी तक बेसिक पढ़ाया वही फाइनली हमें अप्लाई करने का वक्त आ गया है, राइट। तो चलो असेट क्या होते हैं, एक तरीके से जो फर्म को बेनिफिट दे रहे हैं, है ना। जैसे बिल्डिंग है तो भाई इससे मुझे बेनिफिट मिल रहा है, भाई यहाँ पे मेरा बिजनेस चल रहा है। यदि मेरे पास मशीनरी है तो भाई बेनिफिट हो रहा है, भाई मेरे प्रोडक्ट्स बन रहे हैं उस मशीन में, है ना। और यदि मान लो मेरे पास कोई आप कह सकते हो टूल्स है, इक्विपमेंट्स हैं, है ना, कोई व्हीकल है जो मेरे बिजनेस में मदद कर रहा है, बिजनेस में जो हेल्पफुल है, जिससे मुझे बेनिफिट मिल रहा है, वो सारे हमारे एसेट होते हैं। क्लियर? तो टोटल एसेट किसके बराबर होते हैं? कैपिटल और लायबिलिटी के बराबर होते हैं, ये चीज याद रखना। और अब आगे बढ़ जाते हैं, आगे लिखा है the claim also known as equities are of two types. Equities भी बोलते हैं, जो मैंने अभी जस्ट आपको बताया ना, क्या बताया था, देखो फिर से हम वापस चलते हैं हमारी स्लाइड पे। अभी मैंने आपको क्या बताया था, ये बताया था कैपिटल और लायबिलिटी, ये दोनों को मिला दोगे तो इसको हम क्या बोलते हैं, इसका एक नाम है वो है इक्विटीज। क्या है इक्विटीज? यदि कहीं भी आपको इक्विटी शब्द दिख जाए ना, समझ जाना इक्विटीज मतलब combination of capital and liability, ठीक है, कॉम्बिनेशन ऑफ कैपिटल लायबिलिटी हम इसको क्या बोलते हैं, इक्विटी। मतलब इन दोनों को ऐड कर दोगे तो इक्विटी कहलाती है, राइट। और इन दोनों के बराबर क्या होते हैं, आपके टोटल एसेट होते हैं, समझ गए है ना। चलो अब बढ़ जाते हैं भाई आगे। आगे हमने क्या देखा था, वही की जो इक्विटीज है वो दो तरीके की है। पहला मैंने जो अभी जस्ट बताया क्या, ओनर इक्विटी और कैपिटल। भाई जो आपके पास कैपिटल है ना बिजनेस में, जो आपके पास कैपिटल है भाई, क्यों क्यों कैपिटल हमारी इक्विटी क्यों कहलाती है या हमारी एक तरीके से लायबिलिटी क्यों कहलाती है, क्योंकि भाई मैंने आपको क्या बताया था, बिजनेस अलग है, है ना, ओनर अलग होते हैं, दोनों अलग अलग है, बिजनेस अलग ओनर अलग। क्या है ये सेपरेट लीगल है ना, सेपरेट लीगल एंटिटी होती है, बिजनेस अलग ओनर अलग। इसलिए यदि बिजनेस ने ओनर से कुछ पैसा लिया है, अब भाई वो सामने वाला अलग है, बिजनेस अलग है, यदि आपने ओनर से पैसे लिए हैं तो भाई कहीं ना कहीं आपकी जवाबदारी है, अब आपकी लाइबिलिटी है कि यार आप उसको पैसा वापस करोगे, ठीक है। इसलिए बिजनेस अपने ओनर को कैपिटल का अमाउंट एक टाइम बाद वापस भी कर देती है, है ना, या तो प्रॉफिट दे रही है या उसको अमाउंट वापस कर देती है। क्लियर? तो यहाँ पे क्या बोल रहा है ये, इक्विटीज वही दो चीजों से है बन, आप कह सकते हो दो चीजों से मिलके बन रही है। क्या है वो चीजें, कैपिटल है ना, कैपिटल जो ओनर ने लगाई, किसने लगाई, ओनर, उसको आप ओनर इक्विटी भी कह सकते हो। फिर अगली चीज क्या है, जितनी भी आपकी लाइबिलिटीज है जो आपको पे करनी है ना, liabilities are amounts due to outsiders, outside इक्विटीज, मतलब जो बाहर से आपने पैसा लिया है। अब ये वाला पैसा तो आपने ओनर से लिया है, ओनर इक्विटी या कैपिटल जो है ये तो आपने अपने ओनर से ही लिया है, तो ये तो आप कह सकते हो अपने इंटरनल वाला पैसा है, मतलब घर का ही पैसा है एक तरीके से, है ना, क्योंकि ओनर का ही पैसा है। लेकिन जो आपने बाहर से भी तो पैसा लिया होगा ना भाई, मान लो आपने बैंक से लोन लिया होगा या कहीं और किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट से या इन्वेस्ट कहीं से आपने आ, क्या लिया होगा, पैसा लिया होगा, लोन लिया होगा, तो वो क्या हो जाएगी, आपकी आउटसाइड इक्विटी हो जाएगी। मतलब कौन सी लाइबिलिटी जो कि बाहर की है, आउटसाइड की है, ठीक है, तो वो सारी लाइबिलिटी और ये वाली जो इक्विटी है आपके ओनर की जो कैपिटल है, ये सब कुछ मिला दोगे तो आपका क्या कहलाता है, इक्विटीज कहलाता है। समझ गए? चलो फिर कुछ इक्वेशन अब आपको दी है, अभी इन इक्वेशन को अच्छे से देख लो, समझ लो, इनको रटने की जरूरत नहीं है, इनको रटना मत, जो अभी तक मैथ्स में हम फॉर्मूलेज रट लेते थे वो काम मत करना, इसको बस समझना, मैं समझाती हूँ अभी, ठीक है। देखो क्या लिखा है, we can express it mathematically as follow. देखो भाई अब आपकी मैथ्स आ गई है अकाउंट्स में थोड़ी थोड़ी, है ना, मैथ्स आ गई है। देखो मैथमेटिकली इसको हम कैसे डिस्क्राइब करने वाले हैं वो देख लो। सबसे पहले इक्वेशन जो मैंने अभी जस्ट आपको बताई, क्या बताया था मैंने अभी आपको ये बताया था कि जो आपके असेट होते हैं बिजनेस के, टोटल असेट किसके बराबर होते हैं भाई, आपके जो इक्विटीज होती हैं, आपके जो इक्विटीज होती हैं उसके बराबर आपके असेट होते हैं, राइट। असेट मतलब आपके इक्विटीज, समझ गए, किसके बराबर होने चाहिए, मतलब उसके बराबर होते हैं। असेट किसके बराबर होते हैं, आपकी इक्विटीज के बराबर होते हैं। मतलब टोटल क्लेम, जितने भी आपकी लाइबिलिटीज है, जितनी भी आपने पैसा लिए हैं लोगों से, वो सारे आपके इक्विटीज में आ गए, चाहे वो ओनर का हो या फिर वो पैसा किसी आउटसाइड पार्टी का हो, बाहर के लोग जैसे बैंक वगैरह, इन सबसे आपने पैसा लिया होगा, तो वो सारी चीजें इंक्लूड करोगे और कैपिटल को भी सब कुछ इंक्लूड करोगे तो इक्विटी आ जाएगी। पहला समझ आ गई, पहले इक्वेशन, ठीक है, इजी है कि जो भी असेट है किसके बराबर है, आपकी इक्विटीज के बराबर है। अब इससे आपने एक दूसरी इक्वेशन क्रिएट कर दी जो मैथ्स में हम नहीं करते थे, A plus B is equals to C, फिर बी प्लस जो भी है, एक के बाद एक के बाद हम लोग इक्वेशंस क्रिएट करते थे। तो सेम वही करना है, यहाँ पे भी एक के बाद एक इक्वेशन क्रिएट करनी है। तो पहले इक्वेशन तो ईजी है, समझ आ गई। अब जरा दूसरी इक्वेशन पे नजर डालते हैं। दूसरी इक्वेशन क्या बोल रही है, असेट इज इक्वल्स टू, अभी जस्ट हमने यहाँ क्या देखा, asset is equals to equities देखा है ना, ये तो मैंने बताया। अब देखो इक्विटीज का क्या मतलब होता है, मैंने अभी ये बताया इक्विटीज आपके दो पार्ट्स में होती हैं, एक ये और एक ये, दो पार्ट्स में आपकी इक्विटीज होती है। तो अब इक्विटी यहाँ पे जो हमने टोटल लिया था, अब इसको क्या कर दो, अलग अलग कर दो, क्योंकि दो पार्ट में इक्विटी होती है, तो अब इसको अलग कर दो। तो इसको अलग कर देंगे तो क्या आ जाएगा, लाइबिलिटी, जो कि बाहर के लोगों से हमने लिया है, जो कि बाहर के लोगों को हमें पैसा देना है, वो लाइबिलिटी प्लस कैपिटल जो ओनर ने हमको पैसा दिया है, दोनों मिलकर ही तो इक्विटी बनती है। जस्ट अभी बताया इक्विटी दो दो चीजों से मिलकर बनती है, तो वही इक्विटी को हमने अलग अलग कर दिया, वही दो चीजें लिख दी, क्या क्या, एक तो लाइबिलिटी जो कि बाहर के लोगों से हमने पैसा लिया है, बाहर के लोगों को जो हमें पैसा देना रहेगा, और एक जो कैपिटल जो हमने अपने खुद के ओनर से ली है। क्लियर? दूसरी इक्वेशन समझ आ गई, समझ लो बस इसको, asset is equals to liability plus capital और asset is equals to equities. Clear, समझ आ गई। अब देखो तीसरी, तीसरी इक्वेशन क्या कह रही है, अगेन अब देखो ये तो आपने मैथ्स में बहुत किया होगा ना कि कोई चीज इज इक्वल्स टू के इधर आती है फिर इसको इज इक्वल्स टू उस तरफ करते हैं, तो मैथ्स में हमने पढ़ा होगा। तो सेम वही करेंगे, जो लाइबिलिटी आपकी इक्वल्स टू के उस तरफ थी आप इसको इधर ले आओ, इज इक्वल्स टू के इस तरफ आ गई तो आपका जो असेट है वो उधर शिफ्ट हो जाएगा और कैपिटल तो वहीं की वहीं रहेगी। तो सेम आपकी क्या बन गई, एक नई इक्वेशन बन गई। और आपको पता है यदि कोई चीज इक्वल्स टू के उस तरफ जाती है तो साइन चेंज हो जाते हैं, ये प्लस में था इधर आके माइनस में हो जाएगा, तो आपकी एक नई इक्वेशन क्या बन जाएगी, liabilities is equals to, liability is equals to क्या हो गया आपका, असेट माइनस कैपिटल, राइट। ये इक्वेशन हमने कहाँ से बनाई, यहाँ से बनाई भाई। लाइबिलिटी को इस तरफ कर दिया, असेट को उस तरफ कर दिया, प्लस था तो अब ये माइनस का हो गया, तो बन गई आपकी equation liability is equals to asset minus capital. Clear, समझ गए, कोई दिक्कत परेशानी? ठीक है। अब फोर्थ वाली इक्वेशन देख लो भाई। फोर्थ वाली में क्या करना है, अभी तक हमने क्या किया था भाई, लाइबिलिटी को इधर लेके आए थे ना, ठीक है, और असेट को उधर लेके चले गए थे, अभी ये किया था बस, और ये इक्वेशन बन गई थी। देखो वही हुआ ना, लाइबिलिटी इधर आ गई और असेट इधर शिफ्ट हो गया, बाकी कैपिटल तो वहीं का वहीं है, ठीक है। और क्योंकि चीजें चेंज हुई है तो साइन भी चेंज हो गया, वो उधर प्लस था इधर माइनस हो गया, ठीक है। अब हमको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे तो हमने लाइबिलिटी को शिफ्ट किया, अब यहाँ पे कैपिटल को शिफ्ट कर दो, है ना। क्या कर दो, अब इसमें कैपिटल को शिफ्ट कर दो, तो कैपिटल को कहाँ ले आओ भाई, इसी को इज इक्वल्स टू के इस तरफ ले आओ, और असेट को कहाँ कर दो, इज इक्वल्स टू के उस तरफ कर दो, तो ये चला गया उधर और कैपिटल आ गया इधर, तो भाई नई इक्वेशन क्या बन गई, capital is equals to asset minus liability, ठीक है, असेट माइनस लायबिलिटी। क्लियर, कुछ नहीं किया, बस मैथ्स में ये सब हमने काम किए थे, मैथ्स में हमने ये सब पढ़ा हुआ था, इक्वेशन में इधर से उधर करना, वही हमने किया। असेट को हमने जो कैपिटल थी इसको यहाँ पे ले आए, असेट को उधर शिफ्ट कर दिया और लायबिलिटी तो यहीं के यहीं रही, साइन आपके चेंज हो गए, प्लस था तो ये माइनस का हो गया। क्लियर, समझ गए। अब इसमें आपको रटने का कुछ लग रहा है क्या? कुछ नहीं रटना, बस एक चीज ध्यान में रखो कोई तो सब कुछ समझ आएगा। एक चीज क्या ध्यान में रखनी है, ये कि asset is equals to equities होता है, पहली चीज ध्यान में रखो। क्या ध्यान में रखो, asset is equals to equity, इतना ध्यान रखो, पहली चीज हो गई। दूसरी चीज क्या ध्यान में रखो कि इक्विटी दो चीजों से मिलके बनती है। कितनी चीज? इक्विटी दो चीजों से मिलके बनती है। वो दो क्या है, एक आपकी ओनर की कैपिटल और दूसरी जो आपकी आउटसाइड वाली कैपिटल है, या आप कह सकते हो आउटसाइड से जो आपने पैसा लिया है या आपकी जो आउटसाइड लाइबिलिटी है, दो चीजों से मिलके बन गई इक्विटी, ये ये चीज याद रखो। तीसरी चीज फिर जस्ट क्या बन जाएगी आपकी इक्वेशन, आराम से बन जाएगी, बस ये दो चीजों के बेसिस पर। पहली चीज क्या याद रखने को बोली है, asset is equals to equity होता है। दूसरी चीज इक्विटी में दो चीजें आती है, कौन कौन सी, लाइबिलिटी और कैपिटल। तो इससे आपकी पहली इक्वेशन बन गई क्या, asset is equals to liability plus capital, क्योंकि यहाँ इक्विटी है भाई, इक्विटी के दो आप कह सकते हो दो चीजें होती है, दो तरीके से होती है, वो दो तरीके आपने यहाँ लिख दिए। फिर इसी से रिलेटेड आपने ये इक्वेशन बना ली, लाइबिलिटी को इधर कर दिया, असेट को उधर कर दिया, प्लस का चेंज कर दिया, मतलब प्लस जो साइन था उसको चेंज करके माइनस कर दिया, तो भाई आपकी ये इक्वेशन बन गई। फिर वापस से इसी इक्वेशन को आपने क्या किया, कैपिटल को इधर कर दिया, असेट को इधर कर दिया, साइन चेंज कर दिया, तो आपकी ये इक्वेशन बन गई।
क्लियर? अब इसमें रटने लायक, याद करने लायक कुछ नहीं है, बस समझना आना चाहिए, आपको कॉन्सेप्ट समझ आना चाहिए। क्लियर? समझ आ गए? चलो अब आप एक काम करो, इसका चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो क्योंकि ये इक्वेशंस काफी इंपॉर्टेंट हैं। डन, ले लिया एक स्क्रीनशॉट, समझ आ गया अच्छे से? तो आप जल्दी से लाइक शेयर कर दो, फटाफट जल्दी से लाइक शेयर करो, फिर आगे बढ़ेंगे। कर दिया सबने लाइक शेयर कर दिया, चलो अब बढ़ते हैं आगे। आगे है हमारे पास क्या, effect of transaction on accounting equation. अब देखो आपको पता है accounting equation में हम करने क्या वाले हैं, ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड, ट्रांजैक्शन से ही तो इक्वेशन बनाएंगे, है ना। तो कैसे अफेक्ट पड़ता है, जो भी अलग अलग नेचर के जो आप ट्रांजैक्शन करोगे उसका कैसे अफेक्ट पड़ता है आपकी accounting equation पर, थोड़ा सा उसको डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। चलो क्या लिखा है, अ ट्रांजैक्शन में affect either both side of the equation by the same amount और one side of the equation only by both increasing और decreasing it by equal amount. देखो हर जगह जो भी चीज करोगे सब इक्वल अमाउंट में होगी, है ना, कम ज्यादा अमाउंट पे कुछ रिकॉर्ड नहीं होगा। डेबिट साइड पे जितने के अमाउंट की एंट्री हुई है, क्रेडिट साइड पे भी उतने ही अमाउंट की एंट्री होगी। ऐसा नहीं इधर सौ का कर दिया, सौ की एंट्री कर दी और इधर डेढ़ सौ की एंट्री कर दी, भाई ऐसा नहीं, इधर सौ की एंट्री हुई है तो इधर भी सौ की एंट्री होनी चाहिए, ठीक है। तो बेसिकली मैं यहाँ पे क्या बता रही हूँ आपको कि जितने भी ट्रांजैक्शन है वो कैसे अफेक्ट करते हैं आपके अकाउंट में। इक्वेशन अभी देखी है ना, अभी जस्ट हमने देखी इक्वल्स टू के इस साइड कुछ आइटम है, इक्वल्स टू के उस साइड कुछ आइटम है। तो जितने भी ट्रांजैक्शंस हैं वो दोनों साइड अफेक्ट करेंगे, है ना, दोनों साइड अफेक्ट करेंगे। देखो जस्ट अभी मैंने बताया, क्या बताया, दोनों साइड इफेक्ट करेंगे ट्रांजैक्शन, मतलब कि यदि कोई चीज आपकी यहाँ पे इफेक्ट कर रही है, आपके असेट में यदि कोई चीज इफेक्ट कर रही है, है ना, मतलब यदि आपके असेट से रिलेटेड कोई ट्रांजैक्शन है तो भाई आपके असेट इफेक्ट होंगे, या तो कम होंगे या ज्यादा होंगे। तो क्या होगा, ऐसा नहीं है कि सिर्फ यही इफेक्ट होगा, बाकी ये चीजें सेम रहेंगी। देखो अभी कंफ्यूज बिल्कुल मत हो, अभी आराम से बस आप मुझे सुनते रहो और समझते रहो, है ना। क्वेश्चन करेंगे तो अच्छे से समझ आएगा। मुझे पता है अभी सोचोगे यार मैम क्या पढ़ा रही है, है ना, थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा होगा, लगता है भाई नया नया सब्जेक्ट है, नए नए क्वेश्चन है, नए नए टॉपिक्स है, बट don't worry, अभी जस्ट कॉन्सेप्ट पढ़ लो। अभी क्वेश्चन कराऊंगी ना मैं आने वाली क्लासेस में, तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। Don't worry, थोड़ा सा काम होके बस समझने की कोशिश करो भी, ठीक है। देखो ये ऐसा तो रहेगा नहीं, यहाँ पे वैल्यूज रहेंगी ना, कुछ असेट की वैल्यू दी आपको क्वेश्चन में दी रहेगी, लाइबिलिटी, कैपिटल, लाइकवाइज आपको वैल्यूज दी रहेगी। तो मैं जस्ट एग्जांपल क्या दे रही हूँ आपको कि यदि कोई चीज, मान लो कोई आपका असेट, मान लो आपने असेट बिजनेस में लेकर आए, है ना, तो असेट बढ़ गए, तो यहाँ पे असेट क्या होगा, असेट की जो आपकी वैल्यू है ये बढ़ जाएगी, राइट। तो कहीं ना कहीं ऐसा नहीं कि सिर्फ यही चीज इफेक्ट होगी, ये जो दो बाकी की चीज है ना भाई, यहाँ पे भी कुछ ना कुछ इफेक्ट जरूर होगा। तो हमेशा जितने भी ट्रांजेक्शन होते हैं वो आपके दोनों साइड इफेक्ट करते हैं, है ना, दोनों दोनों ही साइड में क्या होगा, कुछ ना कुछ इफेक्ट आपको देखने को मिलेगा। Is equal to के इस साइड भी कुछ इफेक्ट होगा, या तो चीजें कम होंगी या ज्यादा होंगी, और is equal to के उस साइड भी सेम अमाउंट में, है ना, सेम अमाउंट में चीजें क्या होंगी, या तो बढ़ेंगी या घटेंगी। क्लियर, समझ रहे हो? थोड़ा बहुत आ रहा है, धीरे धीरे समझ में आ जाएगा, don't worry. अभी आगे और देखो, ठीक है। चलो तो अब हमारे जो आगे के टॉपिक रहेंगे वो नेक्स्ट वाली क्लास में डिस्कस करेंगे। आज हमने बेसिकली क्या देखा, accounting equation देखी कैसे होती है, बहुत सारी तीन चार accounting equation को बनाना भी सीखा, राइट। अब जो आगे के टॉपिक रहेंगे हम नेक्स्ट क्लास में मैं लेकर आऊंगी, जिसमें हम अब इफेक्ट देखेंगे कि ट्रांजैक्शन जो होते हैं बिजनेस में उनका क्या इफेक्ट पड़ता है हमारी accounting equation पे। तो वो क्लास में ज़रूर आना, क्योंकि इफेक्ट ऑफ ट्रांजेक्शन हम देखने वाले हैं accounting equation में, राइट। आज की क्लास आई होप आपको अच्छी लगी होगी। आप नेक्स्ट वाली क्लास में भी ज़रूर जुड़ना है आपको यहीं पर Magnet Brains में, जहां आपको हम प्रोवाइड करते हैं free and quality education. CBSE के साथ साथ आपको अदर स्टेट बोर्ड के कोर्सेज भी मिल जाएंगे, जैसे कि दिल्ली, बिहार, यूपी, एमपी, राजस्थान बोर्ड। इसके साथ साथ वैदिक मैथ्स या फिर स्पोकन इंग्लिश के कोर्सेज भी हम आपको प्रोवाइड करते हैं। क्रैश कोर्स आपको रिवीजन के लिए दिया जाता है। हम आपको इंग्लिश मीडियम कोर्सेज यदि आपको चाहिए तो केजी से लेके क्लास ट्वेल्थ तक के सारे कोर्स प्रोवाइड करते हैं, और इसके साथ साथ हिंदी मीडियम के क्लास सिक्स्थ से लेके क्लास ट्वेल्थ तक के सारे कोर्स मिल जाएंगे। और यदि आपको ई बुक्स या E-Notes का बेनिफिट लेना है तो भाई लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में गिवन है, आप वहां जाकर देख लेना। कोर्सेज देखने के लिए भाई यूट्यूब चैनल को विजिट कर लो, मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड कर लो, या फिर डायरेक्टली हमारी वेबसाइट पर जाकर भी आप हमारे कोर्सेज को देख सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे YouTube, Facebook, WhatsApp, Twitter, Insta, Telegram, हर जगह जाके हमें फॉलो जरूर करना। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर जरूर करना। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। Till that take care and keep learning.